घटना हम राजमित्रिक काम करते हैं, हम काम कर रहे थे हमको बचिया फाउन किया कि ममी को गोली लगई है, दिदी को गोली लगई है हम तो चला है यहां कि देख रहे हैं कि गोली लगा हुआ है, दोनों का गोली लगा हुआ है अब यहां बोल रहा है कि पताली राम का बेटा सुदाम कुमार गोली मारा है साथनली लिए अब किस कारन मारा है यह इस हमार हो घर पे चड़के मारा है फुलीस को सुचना मोहनपुर थाला में जुआँ पर गया था मैरा नाम पंगर्ष कुमार है पहले से कोई विवाद नहीं है, कोई विवाद नहीं है, अचानक से ये घटना घटा दिया है कि मार देंगे गोल ये, आज मार ये दिया, और इस इक बज़े से आज भी हुआ और उस दिन भी हुआ, दो मरते तिन मरते हुआ, जब से बोट हुआ ना, तेरा तरीक परा, ता यो ये वो चलाया, और आज चलाया दोनों के लगा फोन लोग था है उलागेंगे चाचा लगेंगे वही चलाया ना, गोतिया हम था रास्ता पर तुम बैठी वही थी उस उसी को लेंगे गली में अपने दुआरी पर इजारी ये पर बैठते थे और एतना बड़ा गली है, तो बोला कि इनका है बैठती है, तो मोलें बैठें बाद के लिए जरीमनी जरीमनी वह भुआ था, तो पर बैठी हुई थी इसके लेकर वहा, इसके लेकर वहा, जिदो बन लगता चला, दोनों के लगा, तो ममीक भी लगा, तो तो तुम्हारी मार पर राम चंदर पोड़, वहां से सुचना मिली, कि एक मा और बेटी को जो है गोली लगी है, तप्तीश की वही तदकाल थानदक्ष को वहां पर प्रस्थान करवाया गया, और तप्तीश में ये बाद पता चली है, कि दोनों ही जो आपस है फडीक है, उन्हें के सुदामा कुमार, पेसर पताली राम के द्वारा आपसी वि मिवाद हुआ है, और ये गोली बाड़ की घटना घटी है, अभी जो इलाज चलना है उसमें पताया गया है कि खत्रे से बाहर है दूनों ही, जो गोली चलाने वाला है अपड़ादी, वो अभी मौके से फरार हो चुप है, उसकी गिरफतारी के लगतार हो जाए, हम लोग च है उन्युटर वह मचा आपना एकि जैए झाला हुआ है